ओम नमो भगवते वासुदेवाय। राधे राधे मित्रों, आज की इस वीडियो में हम विजया एकादशी के कथा महात्म्य का श्रवण करेंगे। विजया एकादशी की पूजा विधि क्या होती है, इसमें हमें क्या क्या पूजा सामग्री होती है और किस प्रकार से विजय कलश की स्थापना की जाती है, इसका वीडियो चैनल पे ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर के आप उस वीडियो को देखिए। यदि आप जीवन में शत्रुओं से परेशान हैं, आप उन पर विजय प्राप्त करना चाहते हैं या फिर आप अपने जीवन में किसी भी क्षेत्र में विजय प्राप्त करना चाहते हैं, अपने कार्यों की सफलता चाहते हैं, तो हमें विजया एकादशी का व्रत पूजन करना चाहिए। ये जो पूजन है, अगर आप व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो शुद्ध सात्विक रहते हुए आप इस पूजन को अवश्य करें और इसका कथा का महात्म्य आप अवश्य रूप से सुनें। तो इसका जो कथा है वो इस प्रकार से, हाथ में कुछ आप तिली और पुष्प लेकर के आप इस कथा का श्रवण करें और बीच बीच में आप हुंकारे अवश्य रूप से भरते रहें। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे जनार्दन, फागुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है, उसकी क्या विधि होती है, कृपा करके आप मुझे बताइए। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे राजन, फागुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम विजया एकादशी है। इसके व्रत के प्रभाव से मनुष्य को विजय प्राप्त होती है। यह सब व्रतों में उत्तम व्रत है। इस विजया एकादशी के महात्म्य के श्रवण व पठन से समस्त पापों का नाश हो जाता है। एक समय देवर्षि नारद ने जगत पिता ब्रह्मा जी से कहा, महाराज, आप मुझसे फागुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का विधान कहिए। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे नारद, विजया एकादशी का व्रत पुराने तथा नए पापों को नाश करने वाला होता है। इस विजया एकादशी की विधि मैंने आज तक किसी से भी नहीं कही है। यह समस्त मनुष्यों को विजय प्रदान करती है। त्रेता युग में मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी ने भी जब 14 वर्ष का वनवास उन्होंने भोगा, तब वे श्री लक्ष्मण और सीता जी सहित पंचवटी में निवास करने लगे। वहां पर दुष्ट रावण ने जब सीता जी का हरण कर लिया, तब इस समाचार से रामचंद्र जी तथा लक्ष्मण जी अत्यंत व्याकुल हुए और सीता जी की खोज में चल दिए। घूमते घूमते जब वे मरणासन्न जटायु के पास पहुंचे, तब जटायु ने उन्हें सीता जी का वृत्तांत सुना करके स्वर्गलोक को वो प्रस्थान कर गए। कुछ आगे चलकर उनकी सुग्रीव से मित्रता हुई और बाली का वध किया। हनुमान जी ने लंका में जाकर के सीता जी का पता लगाया और उनसे श्री रामचंद्र जी और सुग्रीव की मित्रता का वर्णन किया। वहां से लौटकर हनुमान जी ने भगवान राम के पास आकर के सब समाचार कहा। श्री रामचंद्र जी ने वानर सेना सहित सुग्रीव की संपत्ति से लंका को प्रस्थान किया। जब श्री रामचंद्र जी समुद्र के किनारे पहुंचे, तब उन्हें मगरमच्छ आदि से युक्त उस अगाध समुद्र को देख करके लक्ष्मण जी से कहा कि इस समुद्र को हम किस प्रकार से पार करेंगे। श्री लक्ष्मण जी ने कहा कि हे पुराण पुरुषोत्तम, आप आदि पुरुष हैं, सब कुछ जानते हैं। यहाँ से आधा योजन दूर कुमारी द्वीप में वगदालभ्य नाम के मुनि रहते हैं। उन्होंने अनेक ब्रह्मा देखे हैं, आप उनके पास जाकर के इसका उपाय पूछिए। लक्ष्मण जी के इस प्रकार के वचन सुन करके श्री रामचंद्र जी वगदालभ्य ऋषि के पास गए और उनको प्रणाम करके बैठ गए। मुनि ने भी उनको मनुष्य रूप धारण किए हुए पुराण पुरुषोत्तम समझकर उनसे पूछा कि हे राम, आपका आना कैसे हुआ? रामचंद्र जी कहने लगे कि हे ऋषि, मैं अपनी सेना सहित यहाँ आया हूँ और राक्षसों को जीतने के लिए लंका जा रहा हूँ।
आप कृपा करके समुद्र पार करने का कोई उपाय बतलाइए, मैं इसी कारण से आपके पास आया हूँ। वगदालभ्य ऋषि बोले कि हे राम, फागुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का उत्तम व्रत करने से निश्चय ही आपकी विजय होगी। साथ ही आप समुद्र भी अवश्य पार कर लेंगे। इस व्रत की विधि यह है कि दशमी के दिन स्वर्ण, चांदी, तांबे या मिट्टी का एक घड़ा बनाएं। उस घड़े को जल से भर करके तथा पंच पल्लव रख करके वेदिका पर स्थापित करें। उस घड़े के नीचे सत प्रकार का अनाज रखें और उसके ऊपर जौ रखें। उस पर श्री नारायण भगवान की स्वर्ण की मूर्ति स्थापित करें। एकादशी के दिन स्नान से निवृत्त होकर के धूप, दीप, नैवेद्य, नारियल आदि से भगवान की पूजा करें। तत्पश्चात घड़े के सामने बैठ करके दिन व्यतीत करें और रात्रि भी को भी उसी प्रकार बैठ करके जागरण करें। द्वादशी के दिन नित्य नियम से निवृत्त होकर के उस घड़े को ब्राह्मण को दान दे दें। हे राम, यदि तुम भी इस व्रत को सेनापतियों सहित करोगे तो तुम्हारी विजय अवश्य ही होगी। श्री रामचंद्र जी ने ऋषि के कथनानुसार इस व्रत को किया और इस व्रत के प्रभाव से दैत्यों पर विजय प्राप्त करी। अतः हे राजन, जो कोई मनुष्य विधि पूर्वक इसका व्रत करेगा, दोनों लोकों में उसको अवश्य ही विजय की प्राप्ति होगी। श्री ब्रह्मा जी ने नारद जी से कहा था कि हे पुत्र, जो कोई इस व्रत के महात्म्य को पढ़ता सुनता है उसको वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त हो। इस प्रकार से ये कथा संपूर्ण होती है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय आप अवश्य लिखें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।